आज की कहानी चेडिया और जुगनू चलिये शुरू करते हैं सुबा हुई चेडिया चूचू करती घर से निकली उसे बहुत भूग लग रही थी वो फुर से उड़ी और खाने की तलाश में निकल गई सारा दिन खाने पीने में गुजार दिया शाम हुई चेडिया एक पेड़ पर जा बैठी सूरज डूब चुका था हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था चेडिया ने सोचा अब मैं घर कैसे जाऊंगी वो उदास हो गई इतने में एक जुगनू उदर से गुजरा उसने चेडिया से पूछा बीबी चेडिया उदास जुगनू बोला बीबी चेडिया उदास क्यूं होती हो मेरे साथ चलो मैं तुमें रास्ता दिखाऊंगा ये कहकर जुगनू उड़ा रास्ते में रोशनी हो गई चेडिया जुगनू के पीछे चली थोड़ी देर में चेडिया का घर आ गया चेडिया बहुत खुछ हुई उसने जुगनू से कहा भाया तुम बहुत अच्छे हो जुगनू हस पड़ा और चमकता हुआ आगे चला गया सच कहते हैं जो लोग अच्छे हैं वो दूसरों के काम आते हैं तो अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो मुझे लाइक करें सब्सक्राइब करें शेर करें ऐसी अच्छी कहानिया आपके लिए लेकर आती रहोंगी जब तक के लिए अल्ला हाफिज